चलो बच्चों, तो आज हम लोग ACCOUNT में नया चैप्टर शुरू करते हैं जिसका नाम है ledger posting. Chapter number nine, ledger posting. आपके ACCOUNT का नया चैप्टर और समझो आपके ACCOUNT का सेकंड पार्ट यहाँ से शुरुआत हुई। हम लोगों ने आगे के चैप्टर में भी ये समझा था कि अकाउंटिंग कैसे की जाती है, कैसे स्टेप्स में की जाती है। पता है, ACCOUNT में सबसे पहले जर्नल एंट्रीज की जाती है। जर्नल एंट्रीज या तो सब्सिडियरी बुक्स बनाते हैं। ये डिपेंड होता है बिजनेसमैन के ऊपर कि वो सबसे पहले अकाउंटिंग एंट्री कैसे कर रहा है। कोई कोई बिजनेसमैन होते हैं जो सिर्फ जर्नल एंट्रीज करते हैं, पूरे बिजनेस में जो है वो कितने पैसे आए, कितने पैसे गए, कितना परचेज किया, सेल किया, कितना एक्सपेंस हुए, कितनी इनकम हुई, उन सब की नॉर्मल जर्नल एंट्रीज करते जाते हैं। तो जबकि कोई कोई बिजनेसमैन ऐसे होते हैं कि हर एक ट्रांजेक्शन के लिए अलग अलग बुक रखते हैं, जिसे हम लोग सब्सिडियरी बुक्स कहते हैं। आगे के चैप्टर में आपने ये सीखा था ना, सब्सिडियरी बुक्स बनाना, कि जिनमें परचेज के लिए अलग परचेज बुक, सेल के लिए अलग सेल बुक, ठीक है, कैश के लिए अलग कैश बुक, ये सब बनते थे ना, बराबर ना। तो देखो, जनरली सबसे पहले जर्नल एंट्रीज या सब्सिडियरी बुक्स की जाती है, वो बनाई जाती है, उन पर से की जाती है फिर LEDGER POSTING. जो अब हमें ये सेकेंड स्टेप सीखना है कि LEDGER POSTING बनेगी, फिर उस पर से ट्रायल बैलेंस बनेगा, फिर उस पर से फाइनल ACCOUNT तैयार होता है। तो आज हम लोग ACCOUNT के सेकंड स्टेप पे पहुंचे हैं, LEDGER POSTING करना। अभी तक आगे के चैप्टर्स में हमने फर्स्ट स्टेप क्लियर किया था, जर्नल एंट्रीज या तो सब्सिडियरी बुक्स तैयार करना। अब सेकंड LEDGER POSTING सीखें। तो ये जो नया चैप्टर शुरू करें ना LEDGER POSTING, तो सबसे पहले जाने LEDGER मतलब क्या। तो LEDGER मतलब ये कहलाता है कि जनरली बिजनेस में जो भी ट्रांजेक्शन्स होते हो ना, जिसके भी साथ होते हो और जो भी ट्रांजेक्शन्स होते हो, और उन सबके लिए एक अलग अलग ACCOUNT बनाया जाता है, जो ACCOUNT सिंपल वे में LEDGER कहलाता है। अब देखो, एक सिंपल सी बात कहें कि अगर कोई बिजनेस चल रहा है, उस बिजनेस में हम लोग जिससे परचेस करते हैं तो वो क्या बिजनेस में एक ही इंसान होता है जिससे हम लोग परचेस करते हैं? नहीं ना, कितने सारे लोग होंगे कि भाई थोड़ा सामान उससे खरीदा, थोड़ा उससे खरीदा, थोड़ा उससे खरीदा। तो परचेस जिससे जिससे हम लोग करते हैं तो उन सबके साथ पूरे साल में कितने सारे ट्रांजेक्शन्स होते होंगे, है कि नहीं? कितने सारे उसके साथ ट्रांजेक्शन्स होते होंगे कि पूरे साल में इतनी सारी बार उससे खरीदा है, इतनी बार उसको पेमेंट भी हमने की है, कि जितने बार हमने सामान खरीदा तो कुछ उधार में खरीदा, कुछ पे किया, है कि नहीं? तो वो एक थोड़ी पांच लोगों से अगर हम लोग खरीद रहे हैं तो उन सबके साथ जो है अलग अलग ट्रांजेक्शन्स होते होंगे, किसी से कितना सामान खरीदा, किसी से जो है वो कितना उधार पे या कितना कैश पे खरीदा। और फिर साल के एंड में साल के एंड में आपको पता करना हो कि किसको कितने कितने पैसे देने बाकी हैं, तो वो कैसे पता चले?
इमेजिन तो करो कि भाई मैंने पांच लोगों से अलग अलग परचेज की है पूरे साल। अब साल के एंड में मुझे पता करना है कि भाई जो पहला वाला इंसान है उसको मुझे कितने पैसे देने बाकी है, उससे परचेज किया तो उसको पैसे देने पड़ेंगे ना, उधार पे खरीदा था उसको कितने देने बाकी हैं, या दूसरा नंबर जो है उसको कितने देने बाकी हैं। तो ये साल के एंड में कैसे पता चलेगा? आप लोगों को हर एक के लिए एक अलग अलग पेज पे लिख कर रखना होगा ना, बरोबर ना। जो पहला इंसान होगा उसके लिए एक अलग पेज पे लिखना होगा कि हाँ भाई इस तारीख को हमने उधार पे ख़रीदा था, इस तारीख को इतने पैसे दिए थे, इससे हमने सामान रिटर्न भी किया था, अच्छा नहीं था तो वो रिटर्न भी किया, परचेस रिटर्न भी तो होता है ना, बरोबर। तो वो एक पेज पे लिखा हुआ होगा, फिर साल के एंड में उस पेज का टोटल लगाएंगे ना तो पता चलेगा हाँ भाई हमें उसको इतने पैसे देने बाकी हैं। तो दूसरे के लिए उसके लिए अलग पेज बनाना पड़ेगा, तीसरे के लिए अलग पेज बनाना पड़ेगा। तो ये जो हर एक के लिए अलग अलग पेज बनता है ना, वही पेज सिंपल कहो तो ACCOUNT कहते हैं, या अगर प्रॉपर कहो तो उसी पेज को कहते हैं LEDGER. ठीक है, तो LEDGER मतलब सबसे सिंपल ये कहलाता है कि बिजनेस में जो भी कामकाज होता है ना, उस हर एक के लिए अलग अलग पेज बना हुआ होता है, कहो अलग अलग ACCOUNT बना हुआ होता है, जिस ACCOUNT को LEDGER कहते हैं। इस LEDGER पर से साल के एंड में हमें पूरी इंफॉर्मेशन मिलती है, किसको कितने पैसे देने हैं, किससे कितने पैसे लेने हैं, कितना हमारा एक्सपेंस हुआ, कितनी हमारी इनकम हुई, ये सभी चीज़ें क्लियर LEDGER से पता चलती है। जर्नल एंट्रीज से ये सब नहीं पता चलता। जो हम लोग पहला स्टेप जर्नल एंट्रीज करते हैं या सब्सिडियरी बुक्स बनाते हैं, उससे ये चीज़ें नहीं पता चलती। ACCOUNT की क्लियर इंफॉर्मेशन वो LEDGER के थ्रू ही मिलती है हमें। ठीक है, एक सिंपल एग्जांपल आप लोगों को ध्यान होगा, आप लोगों ने अगर LEDGER देखा हो ना, बरोबर, आपके घर पे जो है वो दूध वाले या न्यूज़पेपर वाले आते होंगे, आते होंगे ना I think. और जैसे कोई अगर दूध वाला आपके घर पे आता है तो आपको पता है रेगुलरली जो आपको दूध देता है ना, तो उसका एक कार्ड बना हुआ होता है, कार्ड बना के देता है कि नहीं, है ना। या न्यूज़पेपर वाला आता है तो वो न्यूज़पेपर वाला आपको एक कार्ड बना के देता है, है कि नहीं, कि जिसमें आपका नाम लिखा हुआ होता है और उसमें रेगुलरली लिखा हुआ होता है कि आज आज इतने लीटर दूध लिया, है ना, आज नहीं लिया, या आज इतना ज़्यादा लिया, आज इतने पैसे दिए, वो सब उस कार्ड पे लिखा हुआ होता है। फिर महीने के एंड में उस कार्ड का टोटल करते हैं, है ना, महीने के एंड में फिर उसका टोटल किया जाता है और फिर बताया जाता है कि हाँ भाई दूध वाले का इतना हिसाब हुआ। फिर तो ये जो अलग कार्ड हुआ, वो दूध वाला जो है वो जितने भी घर में दूध देने जाता होगा ना, वो हर एक के लिए ऐसा अलग अलग कार्ड बनाता होगा। सही बात है कि नहीं? और ये कार्ड है ना, वो उस दूध वाले के लिए उसका LEDGER कहलाया।
LEDGER और कुछ भी नहीं, हर एक चीज़ के लिए अलग अलग ACCOUNT होता है, या समझो अलग अलग पेज होता है। सिंपल कहो तो अलग अलग पेज, वो क्या कहलाता है उसका LEDGER, है ना। न्यूज़पेपर वाला भी जितने भी घर में न्यूज़पेपर देने जाता है सबके लिए एक अलग कार्ड तैयार करके रखता है, नहीं तो कंफ्यूज ना हो जाए कि किसके जो है वो कितने दिन किसको पेपर दिया, किसको नहीं दिया, किसके कितने पैसे देने बाकी हैं या किससे लेने बाकी हैं, कंफ्यूजन हो जाएगा ना। इसके लिए सबके लिए अलग अलग ACCOUNT बनता है, जिस ACCOUNT को LEDGER कहते हैं। अब थोड़ा क्लियर हो रहा है ना। और हमारे ACCOUNT में अब प्रॉपर बिजनेस की बात करें तो बिजनेस में हर एक चीज़ के लिए एक एक LEDGER बनाया जाता है, ठीक है ना। हर एक चीज़ के लिए एक एक LEDGER बनाते हैं। अब उन LEDGER में भले आप लोग कुछ परचेज कर रहे हो तो परचेज के लिए अलग LEDGER, किससे परचेज कर रहे हो तो उसके नाम, भाई सपोज कोई भी जो है वो ए बी सी नाम हुआ तो उसके लिए एक अलग LEDGER, कोई सैलरी दे रहे हो तो वो सैलरी का अलग LEDGER, एक सैलरी का अलग पेज होता है कि जिसमें पूरे साल में किसको कितनी कितनी सैलरी दी और कितनी सैलरी आउटस्टैंडिंग है, मतलब कितनी सैलरी देना बाकी है, तो वो सैलरी के लिए अलग, कमीशन के लिए अलग, ठीक है। हर एक्सपेंस, हर इनकम, हर चीज़ के लिए अलग अलग LEDGER बनता है ACCOUNT में, कि जिससे ही तो पता चलता है ना कि साल के एंड में हमारे पास कितनी चीज़ें हैं और हर एक का आखिरी बैलेंस कितना कितना है, वो LEDGER के थ्रू ही पता चलता है। साल के एंड में सैलरी का अगर LEDGER बना हो तो उससे पता चलता है कि अब सैलरी ACCOUNT में कितना हमारा सैलरी देना बाकी है या फिर सब सैलरी दे चुके हैं, अब कुछ बाकी नहीं है। ये सब किससे, उसके LEDGER के थ्रू ही पता चलेगा ना हमें। समझ आ रही है ना बात? तो इसलिए LEDGER बहुत इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए। और LEDGER के लिए हर एक बिजनेसमैन अलग एक LEDGER बुक बना के रखता है। आप लोगों ने शायद वो देखा होगा ना, वो बिजनेसमैन अपने साथ एक लाल कलर की बुक रखते हैं, बड़ी सी झाड़ी सी लाल कलर की बुक देखी होगी ना। अभी दिवाली का टाइम ही गया तो शायद आप लोगों के घर में भी अगर वो यूज़ करते हो तो एक लाल कलर की बिजनेस बुक आती है, ठीक है ना। वो LEDGER बुक होती है कि जिसमें हर एक में हर एक में अलग अलग पेजेस पर अलग अलग LEDGER बनाया जाता है कि हम लोग इससे परचेज कर रहे हैं तो एक पेज पे लिखा जाता है भाई श्री ए बी सी ACCOUNT, मतलब वो पेज खाली उसके लिए ही, जब भी उससे कुछ सामान खरीदा, उसको कुछ पैसे दिए तो उस पेज पे लिख देंगे, बरोबर ना, सीधी सी बात नहीं है, ठीक है ना। या तो जनरली बिजनेसमैन क्या करते हैं, पहले जर्नल एंट्रीज करके रखते हैं, फिर पंद्रह दिन के बाद या महीने के बाद, हफ्ते के बाद, जैसे बिजनेसमैन को जो है वो सहूलियत हो तो उस पर जर्नल एंट्रीज पर से LEDGER POSTING करते हैं।
अब पूरे दिन में पूरे दिन में हमेशा इतना टाइमिंग नहीं होता कि हर वक्त डायरेक्टली LEDGER में लिखें, इसलिए तो बिजनेसमैन जनरली जर्नल एंट्रीज या सब्सिडियरी बुक्स में ही लिखते हैं। अब मेरी अगर कोई ग्रोसरी शॉप है, अगर मेरी जो है वो किराने की दुकान है, तो उस शॉप पे पूरे दिन में कितने सारे कस्टमर आते होंगे, छोटे कस्टमर, बड़े कस्टमर, कोई दो रुपए की चीज़ भी लेके जाता होगा तो कोई दो दो हज़ार की भी, तो कोई बीस हज़ार का सामान भी लेके जाता होगा, है कि नहीं? तो हर एक का, अब समझो कोई पहला पर्सन आया, उसने दो हज़ार का सामान लिया, तो मैं उसके LEDGER में डायरेक्ट लिखूं? नहीं ना, इतना टाइम होगा कि उस वो बुक उठाओ, उस बुक में उसका पन्ना ढूंढो कि उसका नाम कहाँ पे है, फिर उसमें लिखो कि हाँ भाई इसने दो हज़ार का सामान लिया। होता है इतना टाइम, इतने सारे कस्टमर अगर खड़े हो तो? नहीं ना। फिर दूसरा इंसान आया, उसने कुछ जो है वो तीन हज़ार का सामान लिया, तो क्या LEDGER बुक ढूंढूं, फिर उसमें उसका पन्ना ढूंढूं क्या इसका नाम कहाँ पे है, फिर उसमें लिखूं इसने तीन हज़ार का सामान लिया। इतना होता है टाइम? नहीं। एक नॉर्मल जर्नल बुक होती है पहले सिर्फ ये जर्नल एंट्रीज़ के लिए नॉर्मल जर्नल बुक होती है कि जिसमें किसी ने कितना भी सामान लिया हो ना, वो सब जर्नल एंट्री में लिखते गए। भाई कोई कोई पर्सन आया, उसने दो हज़ार का सामान लिया, तो उस जर्नल बुक में ही लिख दिया कि हमने उसको सेल किया, तो जिसने जो भी ए बी सी नाम होगा तो A B C account debit to sale account लिखते हैं कि नहीं जर्नल एंट्रीज? आगे के चैप्टर में ऐसा ही सीखा था ना। तो वो जर्नल एंट्री कर देते हैं कि हाँ भाई A B C account debit to sales account दो हज़ार रुपये, तो पता चल जाएगा हाँ हमने इसको सेल किया था दो हज़ार का सामान। फिर दूसरा कोई इंसान आया जिसने तीन हज़ार का सामान लिया, तो उसी बुक में ही नीचे लिख दिया कि X Y Z account debit, दूसरा जो भी इंसान हो, कि X Y Z account debit to sales account, क्या इसको तीन हज़ार का सामान दिया। फिर किसी से सामान खरीदा हमने तो उसको लिख देंगे purchase account debit to P Q R account, जिसका भी नाम हो, क्या इससे परचेज किया। सब क्या किया जाता है पता है, एक ही बुक में पहले लिख देते हैं, जो बुक जर्नल बुक कहलाती है या तो सब्सिडियरी बुक, जो बिजनेसमैन जैसे रखता हो। पहले सब एक ही बुक में रफ में सब एंट्रीज करते जाते हैं, वो सब जर्नल एंट्रीज। और उसके बाद उसके बाद हफ्ते के बाद, पंद्रह दिन के बाद, जैसे बिजनेसमैन को जैसा टाइम मिले, कोई हर संडे टू संडे ये काम करता है, कोई पंद्रह दिन में, कोई महीने के बाद, तो कोई कोई अपना अकाउंटेंट रख देता है। कोई बड़ा बिजनेसमैन हो तो अपना अकाउंटेंट साइड में रख के देता है, वो ये काम करता रहता है कि जो भी जर्नल एंट्रीज हुई ना उस पर से LEDGER POSTING करता है। LEDGER POSTING का मतलब ही है कि उसको LEDGER में लिखना, ठीक है। कि जैसे पहली जर्नल एंट्री हमने लिखी कि A B C account debit to sales account, भाई उसको सामान बेचा था तो हम लोग ए बी सी के LEDGER में जाकर उसके पेज में जाकर लिखेंगे हाँ भाई इसको दो हज़ार का सामान बेचा। ऑन the spot नहीं, जब फ्री टाइम मिले तब।
समझ आ रही है? क्लियर हो रहा है ना अब थोड़ा? तो ऐसा है ना, हर एक बिजनेस है ना अपनी अपनी LEDGER बुक बना के रखते हैं कि जिस बुक में हर एक पेज, आपकी नॉर्मल जैसे नोटबुक होती है ना, कितने बिजनेसमैन तो नॉर्मली वो नोटबुक ही रखते हैं। आपके हर एक नोटबुक में एक एक पेज वो एक एक ट्रांजेक्शन के लिए लिख सकते हो कि जिसको बेचा उसके लिए एक बुक, जिससे खरीद रहे हैं उसके लिए एक पेज, सॉरी बुक नहीं एक पेज बना सकते हैं ना। वो नॉर्मल LEDGER ही तो कहलाता है। और LEDGER कैसे बनता है पता है? LEDGER का अगर फॉर्मेट देखें तो हर एक पेज पे हर एक पेज पे एक एक ACCOUNT बनाते हैं ना। तो जैसे अगर आपकी बुक हुई, आपकी नॉर्मल जैसे बुक होती है वही, कि अगर जैसे बुक हुई तो उस बुक पे एक पेज बनाया कि जिससे हम लोग कुछ खरीद रहे हैं। सपोज कोई ए बी सी नाम का पर्सन है कि जिससे हम लोग कुछ खरीद रहे हैं, तो ऊपर लिखा जाता है पेज के ऊपर कि श्री ए बी सी ACCOUNT. क्या लिखा जाता है? श्री ए बी सी ACCOUNT, मतलब ये ए बी सी के नाम का LEDGER है। और LEDGER बुक कैसे बनाते हैं? तो पूरे पेज पे एग्जैक्ट दो हाफ कर देते हैं, पूरे पेज पे दो पार्ट कर देते हैं। उसमें एक पार्ट कहलाता है डेबिट, इस साइड का डेबिट पार्ट पूरा, और इस साइड का पूरा कहलाता है क्रेडिट पार्ट। और इसमें कौन कौन सी कॉलम बनती है? तो इन कॉलम में सबसे पहले बनती है डेट की कॉलम। डेट, LEDGER के लिए डेट होना तो ज़रूरी है ना, बरोबर ना। कौन से तारीख को खरीदा है, कितने, कौन से तारीख को पैसे दिए थे, तो वो सब यहाँ डेट में लिखा जाएगा। डेट के बाद बनता है पर्टिकुलर। तो पर्टिकुलर में इंफॉर्मेशन लिखी जाती है। पर्टिकुलर में क्या लिखा जाता है? इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन मतलब कि भाई क्या किया हमने, कुछ खरीदा है, रिटर्न किया है, पैसे दिए हैं, क्या किया, तो वो इंफॉर्मेशन यहाँ लिखी जाएगी ना पर्टिकुलर में। पर्टिकुलर के बाद बनता है वो आता है जे एफ। जे एफ तो जे एफ मतलब क्या, छोटा सा एक बॉक्स बनता है। ध्यान देना, यहाँ अगर हैंडराइटिंग छोटी हो या सुनना ध्यान से कि ये जे एफ, जे एफ मतलब होता है जर्नल फोलियो नंबर। क्या होता है? Journal folio number. अब आप लोगों को एक चीज़ याद करवाऊं कि जब आप लोग जर्नल एंट्री लिखते थे ना, तो जर्नल एंट्री के फॉर्मेट में लिखते थे एल एफ, लिखते थे ना एल एफ जर्नल एंट्री के फॉर्मेट में, कि एल एफ मतलब LEDGER फोलियो नंबर। तो अब LEDGER में क्या लिखेंगे? J F, journal folio number. तो जर्नल फोलियो, फोलियो मीन्स कहलाता है बुक, जर्नल बुक में नंबर, ठीक है। जैसे मैंने बताया ये LEDGER POSTING कहाँ से की जाती है? जर्नल एंट्री के थ्रू ही ना, जर्नल एंट्री पर से ही LEDGER POSTING करते हैं हम लोग। तो जर्नल एंट्री में जिस पेज पे आपने एंट्री की है ना, और जिस पर से आप लोग LEDGER में लिख रहे हो, तो उस पेज नंबर वो यहाँ लिखा जाता है। कि कभी अगर रीचेक करना हो तो यहाँ पे कुछ भी लिखा हो, उसके पास में लिखा होगा कि भाई पेज नंबर ट्वेंटी सेवन, तो सीधा जर्नल बुक में जाके पेज नंबर ट्वेंटी सेवन में देखेंगे कि हाँ भाई सब सही किया एंट्री के, हमने कुछ गलत तो नहीं कर दी।
ठीक है। तो इसलिए इसमें क्या लिखा जाता है, जे एफ। और जो वो जर्नल एंट्री करते थे ना, उसमें लिखते थे एल एफ, उसमें LEDGER फोलियो का नंबर लिखते हैं, क्या भाई इस पेज पे LEDGER बना हुआ है, दोनों बुक कनेक्टेड ही है ना। अब आ रहा है ना ध्यान। तो यहाँ पे जे एफ और आखिरी में लिखा जाता है अमाउंट, आखिरी में अमाउंट कितने पैसे हुए वो। तो डेबिट साइड पे ये चीज़ें बनती है ना, डेट, पर्टिकुलर, जे एफ और अमाउंट, ठीक है ना। जे एफ का जो बॉक्स है, जो कॉलम है, वो छोटी सी ही रखेंगे, उसमें खाली पेज नंबर, यहाँ डेट, पर्टिकुलर और अमाउंट। वैसे ही क्रेडिट में भी वही कि क्रेडिट में भी सबसे पहले डेट, उसके बाद पर्टिकुलर, उसके बाद जे एफ और आखिरी में अमाउंट। डेबिट और क्रेडिट पे वैसे ही ना। तो ये बनता है आपका LEDGER. आपकी जो बुक होगी ना, LEDGER बुक होगी, उस LEDGER बुक में हर एक पेज पे ऐसी लाइंस बना दी जाएगी, पेज के इक्वल दो हाफ, जिसमें एक साइड डेबिट और एक साइड क्रेडिट, और ऊपर नाम लिखा हुआ होगा कि भाई ये इसका LEDGER है, बरोबर। उसके बाद जो है वो दूसरी चीज़ है कि भाई दूसरा अगर किसी का नाम हुआ तो दूसरे पेज पे लिखेंगे भाई Shri X Y Z account, फिर उसका LEDGER. तीसरे पेज पे सैलरी का अगर बनाना हो तो सैलरी का लिखेंगे कि भाई श्री सैलरी ACCOUNT, हाँ श्री सब में लगता है ACCOUNT में, तो श्री सैलरी ACCOUNT, तो उसका एक LEDGER, बरोबर। अब जैसे ये ए बी सी ACCOUNT है तो पूरे साल में कब कब कितने कितने पैसे आए गए, कितना उधार हुआ, वो सब इसमें इंफॉर्मेशन लेंगे ना, बरोबर ना। कि जितना भी सामान अगर ए बी सी से ख़रीदा है तो वो सब सामान यहाँ पे लिखते जाएंगे, क्या भाई पहली तारीख को इतना सामान खरीदा, दूसरी तारीख को इतना सामान खरीदा, फिर इतने पैसे दिए, तो वो यहाँ पे लिखेंगे क्या भाई इतने पैसे दिए हमने। ये डेबिट क्रेडिट का रूल सिखाऊंगा मैं आगे कि भाई जितना जितना सामान खरीदा, पहले दो हज़ार का सामान खरीदा, फिर चार हज़ार का, फिर आठ हज़ार का, उसके सामने पहले दस हज़ार दिए, फिर दो हज़ार दिए, ऐसे अलग अलग, और फिर पूरे साल के एंड में इसका टोटल बिठाया जाता है कि जिससे एंड में पता चलेगा कि इसको कितने पैसे देने बाकी है हमारे। क्लियर हुआ ना? ऐसे बनता है ना हर एक LEDGER ये। अब LEDGER बुक की दूसरी कुछ सिंपल पॉइंट्स आपको बता दूं कि जनरली जो LEDGER बुक बनती है ना, है ना, वो क्या कह सकते हैं, एक बाउंड बुक, जैसे आप लोगों की आती है नॉर्मल बुक जिसमें आप लोग क्वेश्चन answers लिखते हो, वैसी ही होती है, पर ACCOUNT के लिए कैसी, वो रेड कलर की, रेड पुट्ठे वाली कड़क बुक। और उस बुक के स्टार्टिंग में पहले पेज पे हमेशा इंडेक्स बनाई जाती है। LEDGER बुक में पहले पेज पे क्या बनाया जाता है, इंडेक्स बनाया जाता है। जैसे आप लोगों की जैसे टेक्स्ट बुक होती है तो टेक्स्ट बुक के स्टार्टिंग में इंडेक्स होती है ना, chapter one, chapter two, chapter three, और उस पर पेज नंबर लिखे हुए होते हैं, होती है कि नहीं? तो वैसे ही LEDGER बुक के लिए भी, LEDGER बुक के लिए भी स्टार्टिंग में इंडेक्स बनाई जाती है।
कि जिस इंडेक्स में और कुछ नहीं, हर एक LEDGER का पेज नंबर ही लिखा हुआ होता है, क्योंकि वो पेज नंबर आप लोग हर बार ढूंढने थोड़ी जाओगे कि जैसे किसी का ACCOUNT बना हुआ है एबीसी ACCOUNT, अब एबीसी ACCOUNT कौन से पेज नंबर पे है तो वो स्टार्टिंग LEDGER में ही, सॉरी इंडेक्स में ही लिख देंगे ना, क्या भाई A B C account page number twenty six पे है। तो जब भी एबीसी ACCOUNT में कुछ भी लिखना हो, इसके LEDGER में कुछ भी लिखना हो, तो सीधा पेज नंबर ट्वेंटी सिक्स खोलेंगे हम लोग, है कि नहीं? कि उस वक्त हर एक पेज, पूरे दो सौ पेज की वो बुक ढूंढने जाओगे कि कहाँ है भाई एबीसी ACCOUNT कहाँ पे है, तो स्टार्टिंग इंडेक्स में ही सब लिख देते हैं ना। इंडेक्स में हर एक ACCOUNT के पेज नंबर लिखे हुए होते हैं कि जिससे ACCOUNT लिखने में ईजी हो, बरोबर। और दूसरी एक चीज़, कभी अगर बुक में ये पेज भर जाए तो तो फिर क्या करें? अगर बुक में पेज भर जाए तो फिर क्या करें उसमें, कि जैसे ये एबीसी ACCOUNT है, आपकी बुक है, बराबर, नॉर्मल बुक जिसमें आपने LEDGER बना रहे हो, कि एक पेज पे एबीसी ACCOUNT बनाया, पूरे साल में बहुत सारे ट्रांजेक्शन्स हुए उसके और पूरा पेज भर गया, अभी तो छः महीने ही हुए पेज भर गया, तो अब क्या करें? पीछे वाले पेज पे तो लिख नहीं सकते क्योंकि पीछे वाले पेज पे दूसरा account X Y Z account बना दिया, तो अब इसकी एंट्री कहाँ करें, कहाँ करें फिर उसकी एंट्री कि अगर पेज भर जाए इसमें तो फिर कहाँ जाएं? तो उसके लिए अलग अलग रास्ते आते हैं कि जैसे जनरली ये जो LEDGER बुक होती है ना, वो अलग अलग टाइप की आती है। एक LEDGER बुक होती है जनरली कार्ड जैसी, हर एक के लिए अलग अलग कार्ड है। जैसे मैंने आपको वो बताया ना कि वो जैसे दूध वाला आता है, पेपर वाला आता है, वो आपका कार्ड बना के देता है। तो अगर पूरा कार्ड भर गया तो क्या करेंगे, दूसरा कार्ड बना लो, सही बात है। तो इसमें भी अगर इसका पूरा कार्ड भर गया हो, अगर इसको कार्ड की तरह लिखा हो तो पूरा कार्ड अगर भर गया हो तो फिर क्या करेंगे, दूसरा कार्ड इसको बना के दे देंगे, ठीक है ना। या फिर दूसरा कोई LEDGER बुक रखता है, कोई कोई बिजनेसमैन ऐसे रखते हैं जो जनरली एक क्या कह सकते हैं लीफ टाइप, पत्तों की तरह अलग अलग पेजेस होते हैं, कार्ड नहीं है, कड़क कार्ड नहीं, पेजेस ही होते हैं, लेकिन अलग अलग पेजेस। आपकी जैसे वो फाइल नहीं होती, फाइल में वो पंच करके सब अलग अलग पेजेस रखते हो, वैसे वो पेजेस रखे जाते हैं पंच करके। तो अगर सपोज इसका एक पेज भर गया ना, तो फिर उसमें पंच के साथ दूसरा पेज लगा देंगे। पंचिंग ही की गई होती है ना, आपकी टेक्स्ट बुक की तरह सब जुड़े हुए थोड़ी होते हैं, बरोबर ना। कोई कोई बिजनेसमैन ऐसा LEDGER रखता है कि जिसमें हर एक LEDGER अलग अलग पेज पे होता है, तो अगर बाय चांस इसका एक पेज भर भी गया ना, तो दूसरा पेज उसमें ऐड कर देते हैं, फाइल ही तो है, पंच करके दूसरा पेज ऐड कर दिया, बरोबर। कोई कोई ऐसे रखते हैं। लेकिन जो बिजनेसमैन बाउंड बुक रखते हैं, बाउंड बुक मतलब कि एकदम जो क्या कहते हैं फिक्स बुक, जैसे आपकी टेक्स्ट बुक या आपकी नोटबुक आती है, अब उसमें आप कोई पेज भर जाए तो दूसरा पेज ऐड कर सकते हो? नहीं कर सकते ना। एक पेज पे आपने ये एबीसी ACCOUNT लिखा, वो पेज भर गया, तो अब पीछे तो एक्स वाई जेड दूसरे का नाम लिखा हुआ है, तो आपको दूसरा पेज बीच में ऐड हो सकता है, आप जिसमें क्वेश्चन answers लिखते हो उसमें। हाँ, आप लोग अगर वो जुगाड़ करते हो कि हाँ भाई वो गोंद लगाकर और उसमें ज्वाइंट कर दिया, तो ACCOUNT में ऐसे थोड़ी करते। बड़े बड़े बिजनेसमैन क्या वो उसमें वो फेविस्टिक लगाकर पेज ज्वाइंट करेंगे, ऐसा करेंगे? नहीं है, बड़े ACCOUNT में ऐसा नहीं होता भाई। तो फिर क्या किया जाएगा उसमें? तो उसके लिए फिर उस बुक में जहाँ पर आखिरी पेज खाली हो ना, या तो फिर जो दूसरी बुक हो ना, वहाँ पे इस ACCOUNT को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। ट्रांसफ़र कर देना मतलब कि सपोज़ ये एबीसी ACCOUNT हम लोग लिख रहे हैं, अब आखिरी में ये भर गया, ये भर गया, अब दूसरी भी एंट्रीज करनी है लेकिन ये भर गया, तो उसको दूसरे पेज पे ट्रांसफ़र कर देंगे और यहाँ आखिरी में उसका पेज नंबर लिख दिया जाता है। कि जैसे सपोज ये A B C account page number twenty six पे है, अब ये भर गया तो अब दूसरा पेज नंबर एक सौ अट्ठाईस खाली है, पूरी बुक में आखिरी वाला पेज खाली है एक सौ अट्ठाईस, तो यहाँ पे लिख देंगे transfer to page number, transfer to page number एक सौ अट्ठाईस। क्या भाई इसको एक सौ अट्ठाईस पे ट्रांसफ़र कर दिया। तो कभी अगर इसका ACCOUNT ढूंढने भी जाए ना, इसका ACCOUNT अगर ढूंढने जाएं तो एबीसी ACCOUNT चेक करेंगे कितना बाकी है, फिर आखिरी में लिखा होगा पेज नंबर एक सौ अट्ठाईस पे भी है, तो फिर से पेज नंबर एक सौ अट्ठाईस पे जाएंगे और वहाँ पे भी चेक कर लेंगे क्या भाई एबीसी में और भी चीज़ें हैं इसमें। समझ गए? तो जो अलग पेज अगर ऐड ना होता हो तो इस तरह से पेज को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है उसमें। ये हर एक बिजनेसमैन अपनी अपनी सहूलियत के हिसाब से, अपने अपने कन्वीनियंस के हिसाब से LEDGER बुक बनाते हैं ना, ठीक है। और अब हम लोग इसमें प्रॉपरली सीखेंगे कि LEDGER POSTING कैसे की जाती है, जो आज नहीं कल के वीडियोस में हम लोग देखेंगे। आज प्रॉपरली ध्यान आया ना आपको कि LEDGER POSTING किसे कहते हैं, POSTING कैसे की जाती है, वो अब हम लोग कल देखेंगे। थियरी थोड़े माइंड में क्लियर हुई ना। अब इनके सम्स वो कल के वीडियोस में देखेंगे। कल इनके साथ साथ टेक्स्ट बुक भी आपके साथ में रखना कि उनमें क्वेश्चंस देखते जाएं और यहाँ पे सॉल्व करते जाएं फिर। Okay, thank you.